दोस्तों, अगर आपको दो ऑप्शन दिया जाए, एक तरफ गेम्स खेलने का, मूवीज या वेब सीरीज देखने का, पार्टी करने का या फालतू शॉर्ट वीडियो देखने का, और दूसरी तरफ अगर आपको ऑप्शन दिया जाए बुक रीड करने का या जो भी आपका गोल है उसके लिए मेहनत करने का, तो शायद आप पहले वाले में इंटरेस्टेड रहेंगे। तो दोस्तों, ऐसा क्या रीज़न है कि हर कोई पहले में ही इंटरेस्टेड रहता है, जबकि सबको पता है कि अगर दूसरे ऑप्शन में इंटरेस्ट दिखाएगा और उसके लिए मेहनत करेगा तो लाइफ में कोई भी पहुंच सकता है। तो सवाल ये कि आप पहले में ही क्यों इंटरेस्टेड रहते हैं और इसके पीछे एक्चुअल रीज़न क्या है? दोस्तों, इस सवाल का जवाब जानने के लिए सबसे पहले आपको डोपामिन को समझना होगा कि कैसे डोपामिन हमारे माइंड को और डिसीजन को कंट्रोल करता है, क्योंकि इन सारी चीज़ों के पीछे डोपामिन का सबसे ज़्यादा हाथ है। डोपामिन एक्चुअली एक प्लेजर मॉलिक्यूल है और दिमाग के अंदर एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर एंड हार्मोन है जो आपके बॉडी फंक्शन पे बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है, जैसे कि मूवमेंट, मेमोरी, प्लेजरेबिलिटी और मोटिवेशन। दोस्तों, मैं इसका केमिकल फॉर्म में नहीं जाऊंगा, बस इतना समझ लीजिए कि आप जो भी एक्टिविटी करते हैं उसमें या तो डोपामिन ज़्यादा रिलीज होती है या तो कम रिलीज होती है। हम अपने दिमाग पे अलग अलग काम के लिए डोपामिन को सेट करते हैं। जो काम हमें अच्छे लगते हैं, जिनका रिजल्ट अनसर्टेन होता है और जिस पे हमें इंस्टेंट रिवॉर्ड मिलता है, उसमें डोपामिन ज़्यादा रिलीज होती है और उसके लिए हम उस काम को सबसे पहले करते हैं, जैसे सोशल मीडिया घटना, नोटिफिकेशन चेक करना, गेम्स खेलना। और दोस्तों, इसी तरह जो काम करने में आपको पेशेंट लगते हैं उसमें डोपामिन कम रिलीज होती है, जैसे बुक रीड करना। दोस्तों, अगर आप किसी भी चीज़ कर रहे हो और उसमें ज़्यादा डोपामिन रिलीज होती है और आप उस चीज़ को बार बार कर रहे हो तो वो चीज़ आपकी एडिक्शन में बदल सकती है। जैसे कोई भी अगर फर्स्ट टाइम ड्रग्स लेता है तो जाहिर सी बात है मज़ा तो आएगा ही, और जितना भी ड्रग्स लेने पर मज़ा आते हैं बाद में उतना ड्रग्स से उसको मज़ा नहीं आते और उसको और भी ज़्यादा ड्रग्स लेना पड़ता है, क्योंकि जब वो फर्स्ट टाइम ड्रग्स लेता है तो उसको डोपामिन नॉर्मल से ज़्यादा रिलीज होती है और बाद में ज़्यादा डोपामिन रिलीज होना उसके लिए नॉर्मल हो जाता है और उसके बाद उसके दिमाग को और भी डोपामिन चाहिए होती है। दोस्तों, ये तो बस एक एग्जाम्पल था, क्योंकि हर किसी के लिए हाई डोपामिन एक्टिविटी अलग अलग होती है। जैसे एक साइंटिस्ट के लिए हाई डोपामिन एक्टिविटी होती है रीड करना, रिसर्च करना, वहीं पर एक शराबी के लिए हाई डोपामिन एक्टिविटी होती है ड्रिंक करना, डांस करना, पार्टी करना। एक बार दोस्तों, अगर साइंटिस्ट से डांस करवाना या तो शराबी से रिसर्च करवाने की बात करें तो आपको पता है क्या होगा। एक चूहों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया था, उन्होंने एक इलेक्ट्रॉन को चूहों के दिमाग पे लगाया और उस इलेक्ट्रॉन को जाके जोड़ दिया लीवर पे। चूहों जब जब वो लीवर को दबाते थे उनके दिमाग पे डोपामिन रिलीज होती थी और चूहों ने दिन भर खाना पीना छोड़कर उस लीवर को दबाते रहे। जब उस इलेक्ट्रॉन को दिमाग से हटाया गया तो उन्होंने सबसे पहले तो लीवर को दबाना बंद किया और उसके बाद उन्होंने खाना पीना चलना सारी चीज छोड़ दी, क्योंकि उनको किसी काम में मन ही नहीं लगता। दोस्तों, अगर आप इस चीज को ध्यान से सोचेंगे तो ये हमारे साथ भी होती है। जब हम ऐसा कोई काम कर लेते हैं जिसमें ज़्यादा डोपामिन रिलीज होती है और बाद में अगर हम चाहे ऐसा कोई काम करना जिसमें लो डोपामिन रिलीज होती है तो हम कर ही नहीं पाते और उस काम को इग्नोर करते रहते हैं, भले वो हमारे लिए कितना भी इम्पोर्टेंट हो, और धीरे धीरे वो हमारे लिए आदत बन जाते हैं। दोस्तों, आज के दिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक एडिक्शन है सोशल मीडिया। जब आपको लाइक और जब कोई रीट्वीट करता है या आपको जब नोटिफिकेशन मिलती है तो आपकी डोपामिन भी इंक्रीज होती है और ये इतनी खतरनाक है कि आपको पता भी नहीं है कि आप इस पे एडिक्टेड हो गए हो। दोस्तों, सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा शॉर्ट वीडियो पर डोपामिन इंक्रीज होती है क्योंकि ये हर तीस सेकंड में आपको एक नया वीडियोस, नया स्टोरीज। दोस्तों, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसका रिवॉर्ड सिस्टम भी कांस्टेंट होता है और इसी वजह से इसमें डोपामिन भी ज़्यादा इंक्रीज होती है और इसका इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से आप हर चीज़ इग्नोर करने लगते हो, जैसे कि रियल लाइफ रिलेशनशिप, काम और स्कूल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और इसका इफेक्ट आपकी फिजिकल हेल्थ पर भी पड़ता है। सोशल मीडिया यूज़ करते करते आपकी डोपामिन लेवल इतना हाई हो जाता है कि आप और किसी काम पे कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पाते हो और इसकी वजह से स्ट्रेस, लोनलीनेस और आप डिप्रेशन में भी जा सकते हो। दोस्तों, सोशल मीडिया में मैं उतना डीपली नहीं जाऊंगा, आप लोग चाहिए तो मैं इसके लिए एक अलग सा वीडियो बना के दूंगा कि कैसे सोशल मीडिया हमारे लाइफ को डिस्ट्रॉय करता है। बस आप इतना समझ लीजिए कि अगर आप सोशल मीडिया पे एडिक्टेड हो गए हो तो पहले तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, बाद में जाके आपके लाइफ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। तो दोस्तों, इसका सॉल्यूशन क्या है? अगर आपका डोपामिन लेवल हाई हो जाता है तो इसको लो लेवल में कैसे लेकर आएंगे ताकि हम कॉन्सेंट्रेट कर सके उस काम में जो काम हम एक्चुअल में करना चाहते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले ऑब्जर्व करना होगा कि आपके लिए हाई डोपामिन एक्टिविटी कौन सा है और लो डोपामिन एक्टिविटी कौन सा है। और जब आप ऑब्जर्व कर लोगे तो पहले ऑप्शन तो ये है कि आप एकदम से हाई डोपामिन एक्टिविटी करना बंद कर दो। पता है ये करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप कोशिश कर सकते हो। या तो आप वीक में एक दिन हाई डोपामिन एक्टिविटी करना बंद कर दो और जो भी आपके लिए लो डोपामिन एक्टिविटी है वो करो और धीरे धीरे इसको वीक पे दो दिन करने लगो और कुछ हफ्ते अंदर अंदर आप इसको इंक्रीज करते जाओ तो आपके डोपामिन धीरे धीरे डिक्रीज हो सकता है उस काम में जो काम आप नहीं करना चाहते हो। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप पहले तो लो डोपामिन एक्टिविटी करें और उसके बाद हाई डोपामिन एक्टिविटी करें एज ए रिवॉर्ड।